वैसे तो अनेकों फाइटिंग जॉनर में कमाल के एक्शन अनीमे है बट वन पंच मैन इस लिटरली वन अफ अकाइड एस्पेशली कोई अनीमे पूरी तरह जस्त एक पैरेडी होने के बेसिस पर आपको इतना सेक्सी कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ तो वो वन अफ अक काइड बनी जाता है और यहां मेरा सेक्सी कंटेंट का मतलब वो बिल्कुल नहीं है जो आप लोग सोच रहे हो और अगर आप सोच रहे हो कि यार वन पंच मैन तो एनीमे है तो पैरेडी कैसे हुआ वीडियो पूरा देखिए आगे बहुत कुछ बताने वाला हूँ कभी कभी यार दुनिया में कुछ चीजें इतनी परफेक्ट बन जाती हैं कि उनको रिक्रियेट किया ही नहीं जा सकता जैसे डानल्ड रम की शकल कुछ भी कुछ भी और वन पंच मैन सबसे पहले तो यार मुझे ऐसा लगा कि वन पंच मैन कोई बिकार सा सूपर हीरो एनीमे होगा जिसकी स्टोरी में कोई दम नहीं बट आफ्टर वाचिंग एट मेरी दुनिया ही बदल गई अब देखो मेरी तरह काफी लोगों ने बीना देखे इस शो को पहले से ही जज़ कर लिया होगा कि यार यह तो एक बिकार शो है बट सबसे बड़ी बात बीना शो को देखे कभी ज़ज मत करो कि वो ठीक है या नहीं एस्पेशली अगर उस शो की I am db rating 8.8 out of 10 हो एंड शो देखने के बाद भी उसे जज़ करना है तो उसे उस purpose के basis पर जज़ करो जो purpose वो शो सर्फ कर रहा है क्यूंकि मेरे ख्याल से हमें शो में उसी चीज पर ध्यान देना चाहिए जो वो हमें दिखाना चाहता है और one punch man के मामले में वो चीज है execution अगर आपने पहले से predetermined कर लिया है खुद को कि आप ये शो नहीं देखने वाले हो तो सच में आप बहुत बड़ी गल्थी कर रहे हो क्यूंकि इस पूरे universe में आपको कोई भी clearly नहीं explain कर सकता कि यार इस शो का execution level क्या है madhouse is one of those anime studios जो सिर्फ अपने काम की वजह से जाने जाते हैं बट इवन madhouse के बाकी anime से compare करें तो one punch man की animations literally overpowered हैं सच कहूं तो madhouse studio ने जी जान से मैनत की थी one punch man पर and मैनत का फल तो मीठा ही होता है और ये मीठा नहीं ये वाला और देखते ही देखते one punch man 2015 का biggest anime बन गया किसी ने नहीं सोचा था कि one punch man इतने कम समय में इतना जादा पॉपुलर हो जाएगा वैसे अगर आप लोगों ने बच्पन में मेरे जैसे पोगो चैनल देखा है तो आपको भी one punch man को देखने के बाद एक बार तो एन पैन मैन की याद ज़रूर आई होगी costume सोड़ी मिलती जुलती है न एक बात और बता दूं क कि one punch man का budget बिल्कुल average था अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि एक average budget में इतने तगड़े animations कैसे उसके पीछे का कारण है Bones Studio जी हाँ वही Bones Studio जो Full Metal Alchemist Brotherhood और My Hero Academy है जैसे Amazing Animates के लिए जाना जाता है यहाँ मैं ये बता रहा हूँ कि Madhouse तो अपने काम में perfect है ही बट बैटल सी sequence create करने में Bones Studio का कोई जवाब नहीं और इसी वजह से Badhouse ने Bones का का काफी सारा staff hire किया था One Punch Man को बनाने के लिए और अगर आप अभी तक यही सोच रहे हो कि वीडियो की शुरुआत में मैंने One Punch Man को एक parody किस basis पर कहा तो अब मैं यही बताने वाला हूँ देखो इस शो की सब थोड़े elements लेकर उनकी तरफ इशारा करते हो अगर आप कोई नया content create करते हो तो उसे parody कहते हैं and parodies mostly मजाग तक ही limited होती है but One Punch Man is truly an exception यह fight scenes की inspiration आजकल के mainstream shonen से ही लेता है but उनसे भी 20 गुना better fight scenes create करता है and वो mainstream shonen से emotional scenes लेता है और उन्हें अपने अंदाज में बहुत खूप स चूरती से portray करता है इसका मतलब One Punch Man parody होने के बाफजूद mainstream anime में इसका मजाग ना बनाते हुए उन्हें सिखाता है कि एक quality anime क्या चीज है One Punch Man की अपनी कोई original story नहीं है वो बाकी anime से कुछ scenes और sequences उठाकर बहुत अनोखे और better way में create करके present कर देता है and आपको पता भीन चलता कह कहां से उठाया है and इस शो की representation के बारे में क्या ही कहूं यहां मैं season 1 की बात करता हूं यह एक लौता ऐसा 12 episodes का show है जिसके characters के साथ आप easily connect कर सकते हैं भले वो सायतामा हो जैनौस या फिर फूबुकी and music तो इस anime का amazing अब बात कर लेते हैं one punch man के second season के बारे में and सचकों जब second season आने वाला था तब बहुत से fans चिंता में आगे थे कि यार कहीं यह show spoil ना हो जाए क्योंकि mad house ने one punch man पर काम करने से मना कर दिया था और अब second season जेसी staff बनाने वाला था बट सब कुछ smooth रहा मेरे हिसाब से तो season 2 के भी 12 के 12 episodes कमाल थे and अब season 3 का जिम्मा भी जेसी staff नहीं लिया है और maybe हमें 2022 के mid तक season 3 भी मिल ली जाएगा तो यारो आज की वीडियो में बस इतना ही and one punch man काफी अच्छा beginner anime है I totally recommend it और अगर आगे इसी तरह के recommendations और reviews देखते रहना चाहते हो तो channel को subscribe करना मत भूलना मिलते हैं अगली वीडियो में कर्ण कर दो में जाएगा